वेलकम तो टेक निकलेस पर्टाइज दोस्तों आज की स्विड़न मैपस बार के नहीं हो बीटा वर्जन्स के बारे में दोस्तों आपने बीटा वर्जन्स के बारे में सुनाई होगा तो बीटा वर्जन्स होते क्या है इसके बारे में जानकारी इसके बारे में पूरी जानका किजिए तो let's go मैं दूस्टों काफी बार सुनते हैं कि beta version के बारे में कि Chrome beta version launch हो चुका है Chrome का beta version launch हो चुका है Instagram का beta launch हो चुका है और उसके साथ साथ पुरानी जमाने में हम देख एक जावा फोंस में भी यह होगा मतलब जबस न priced मतलब आपने जौ प्लैकल के फोन के मतलब वह जो एप्लेकेशन थे वह जाबर पे चलते तो यह जावा फ्लेटस्वार्फ भी को यह हो छयाता है वाज का फिरस्ट औफिछॉल application हमें देखती है उसका जो वो style होता है उसका जो look होता है वह बहुत ही अलग होता है beta version से और beta version का थोड़ा basic हमें दीख्यां देता है जैसे जब से जीक Mengoqu जाते है तो बीटा वर्जन है क्या दोस्तो सारे software ना coding language से बनाया जाते हैं आपको यह पता है तो coding language में कुछ बाते हम सारे बाते clear नहीं कर सकते हैं तो कुछ बाती रह जाती है तो कुछ बाते clear करने के लिए हमें यह बीटा वर्जन बनाना पड़ता है मतलब क्या कि एक sample version बनाया जाता है और उसको publish किया जाता है और वो बीटा वर्जन जो है वो सिर्फ और सिर्फ ओफिशल वर्जन नहीं वो सिर्फ और सिर्फ चीकिंग के लिए है मतलब उसमें कुछ modification लाना है यह जो जिअ वर्जन है ए मर्जन क्या ओफिषियल करना चाहिए इस्में आरि ये ठीक यह देखने के लिए वह बीटा बर्जन एक सर्श ब्रणन फंस स्वास बनाया जाता है उसको उफिषिल आप बनाने से पहले या शर्रल Kea said Сबस या एक Di 분 भ़त है आपको फटास motor से वर दिरहा एंसे Vealих manga करना होता है आप खुद भी बन सपते ई बीटा वर्जर लिए मजा बट बीटा बरहें को अधार जाता है पर अब नहीं है तो बीटा उंतनक क्या होता है कि फकी सारी बाते जो भी उन्होंने उसमें डाले है न्यू ट्वीस जी सारी है बघंवर है यह wowg तो नहीं कहीं कुछ बाथे सब मिल रही यह application में कुछ पिदिकेशन मेंださい हैंग हो रही है या उसमें कुछ अधिशनल है तो यह सारी बाते चेक करते यह बिद हरत लिए उसके बाद जह इसमेश भी नहीं रहता मतलब सब बराबर है सब सब अधिक क्लिर हो जाता है तो भी इसको जोलो बना दिया जाता है उपसले बाद है कि बहुत हो जाता है मतलब किसमे कुछ मौडिफिकेशन है कि ये भी आप भी बन सकते हैं आपको बस गूगल पर सर्च किजिए और यूटुब पर सर्च किजिए उसके बाद आप उसका फिडबैक भी दे सकते हैं और दूसरी बात बीटा वर्जन में फास पास वर्जन आपको मिले जाते हैं दोस उसमें आ जाते हैं तो यह भी बहुत ही अच्छी बात है तो दोस्तों यह थी बीटा वर्जन के बारे में जान करें और अगर आपको ऐसी टेकनोड़ी की वीडियो दिखनी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए उसके साथ बेल आइकन को भी दोगत दीजी उसके झाल